So hey what's up guys welcome back to my new video So guys आजकी इस वीडियो को मेने अपinsi शेयर कियागी अगर आप अपने आईपोन में screen recording नहीं ले पा रहे हो मेरी जैसे यहां सक्रें रिखा हो रहा हो तो कुछ इस तरीके से यहां परrywा हो रहा है यहां पर लिखा है not available when airplay, carplay, रिकstりक्शन और इस screen mirroring is active तो कुछ इस तरह केसा आपको show हो रहा है अगर आपके iPhone में आप screen recording को नहीं कर पा रहे हो तो इस तीज को आप कैसे fix कर सकते हो इसे कैसे solve कर सकते हो आज की इस video पे मैंने आपके साथ में इसे share किया हुआ स्टेप बेस स्टेप देखे तभी चीज आपको समझ मैंगी कि आप इस चीज को कर सकते हो तो आज चीज आउसम वीडियो को शुरू करते है यहां पर आपको जाना है setting पर हम इस पर क्लीक करते हैं आपको निचे स्क्रॉल करना है और यहां पर कुछ आपसन दिखाए देगा screen time का आपको इस पर क्लीक करके तो अगर आपका आपने हिसाब से इस पर मैनेज कर सकते हूं तो फिल आपके सामने कुछ इस रिकेस होगा आपको नीचे स्कॉल करना और यहां पर कुछ उप्सन दिखाए देगा आपके लिखाए तो कैस्ट यहांपको ऊप्सन दिखाए देगा इन प्राइबेसी रिसे इस टोगल आपको आउख होगा definitely तो simply इसके पहले ऑन कर देदिना है इसको अउन करने के बाद आपको नीचे ओप्सन दिखाए देगा content restriction इस पर क्लिक कर देना है ठीक है इस पर क्लिक करने कर आपको नी आपको simply इस पर अलाव पर क्लिक कर देना है अलाव पर यह सब क्लिक कर गए तो finally जो आपका problem है यह fix हो चुका है let's test it ठीक है तो यहां पर हम home screen पर आते हैं और यहां से हम screen recording को on करते है so guys आप देखसे होतते कि यहां पर कोने में screen recording मेरा हो रहा है तो यह चीज अपको fix हो चुका है ठीक है आपको दिखा देता हूं यहां पर हम इससे off कर देते हैं प्लेइ करते हूं आप देख स णते हैं कि आपका प्रोब्लम था NK will solve हो चुका है आप यहाँ पे screen recording कर सकते हो तो आयू पी प्रॉब्लम आपका सॉल्फ होगा अगर आपको वीडियो पसंद है इस वीडियो को लाइक करना इस वीडियो को शेयर करना और चैनल को जुरू सब्सक्राइब करना विलता हूं आपसे नेक्स वीडियो में तो तक के लिए टेक क्यार ओफ आल चैहिंद